क्योंकि टोकन बढ़ चुके हैं लोग सभाज चुनाव के पहले चुरान के लिए 20-20 राज्यों की 102 सीटों पर वोटिंग संपन्न हो चुकी है MP की 6 और 36 गड़ की एक सीट पर वोटिंग खत्म हो चुकी है 36 गड़ की बस्तर सीट पर 6 विधान सभाक शेतर में शाम 4 बजे ही वोटिंग खत्म हो गई थी वहीं MP की बालगाट सीट पर 3 इलाकों में वोटिंग 3 बजे तक संपन्न हो गई और बाकी जगहों पर वोटिंग शाम 6 बजे संपन्न हो चुकी है हाला कि कतार में खड़े लोग ज़रूर वोट भी कर पाएंगे लेकिन मध्यप्रदेश में 5 बजे तक के मतदान की भी बात कर लेंगे 21 राजों के 102 सीटों पर मतदान हो गया MP की 6 सीटे हैं जिस पर मतदान हुआ 36 गड़ की एक सीट बस्तर सीट जिस पर वोटिंग हुई है नकसल प्रभावित अलाका 36 गड़ में सारी सीटों पर वोटिंग खत्म हो गई सीधी, शेहडोल, जवलपुर, चिंदवाला समेत कुल 6 सीटे जहां पर वोटिंग हुई और पिछला अगर 2019 का नतीजा अगर उस पर नज़र डाली चाहे तो 5 मध्यप्रदेश में 6 में से 5 सीटों पर वीजेपी खाबिस थी एक सीट छिंदवाला वहाँ पर कॉंग्रिस ने जीत हासल की थी बद 36 गड़ की बात कर लें, बस्तर सीट पिछली बार कॉंग्रस के पास थी इस बार किसके पास हो, मतदाता ने क्या मतदिया है चार तारीक को नतीजे, चार चुन को नतीजे सबसे पहले न्यूस 18 पर आप देखिए, लेकिन फिल हाल, MP की 6 सीटों पर मतदान संपन हो गया 36 गड़ की बस्तर सीट पर भी वोटिंग हुई है बड़ी संख्या में मतदाता गरमी भीशन पड़ रही थी लेकिन मतदाता बड़ी संख्या में निकले आपने मतदिकार का इस्तमाल किया चंदवारा मंडला बाला घाट में वोटिंग संपन हो चुका है चिटपुट गटनाओं के बीच मध्यप्रदेश और 36 गड़ दोनों जगहों पर मतदान की समाप्ती हो चुकी है अब वे लोग जो पहले से कतारों में खड़े हुए हैं वे ही लोग वोट डाल पाएंगे वोटिंग परसेंटेज की बारी है वोटिंग परसेंटेज आपको बता देते हैं कहां कितना मतदान का प्रतीशत रहा है अभी हाला कि फाइनल आकड़े आने बाकी हैं लेकिन 21 राजियों की 102 सीटों पर जो वोटिंग होई इसमें 5 बज़े तक का मतदान प्रतीशत क्या रहा ये हम आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे कि इसके अलाबा सीधी, शेडोल, जबलपूर, चिंदवाला, मंडला और बालगार्ट में वोटिंग हो चुकी है और वोटिंग सेंटेज की बात कर लेते हैं और हैलिकॉप्टर आएगा और बताएगा कि वोटिंग पर